Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अमेरिका के अंदर स्पेशली पेंटागन में एक भूचाल सा आ रखा है। बेसिकली मैं यहां पर बात कर रहा हूं कि US का जो क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स है, जो secret डॉक्यूमेंट्स होता है, जैसे कि मान लीजिए, सोच के देखिए, हमारे यहां पर हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से रिलेटेड जो secret डॉक्यूमेंट्स हैं, जो अजित डोभाल है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, उनके द्वारा जो secret डॉक्यूमेंट्स, अगर वो सब कुछ पब्लिक में आ जाए तो ये कितना बड़ा खतरा बन सकता है। क्योंकि क्या होता है, हर एक देश अपने इंटरेस्ट में काम करता है। तो भले ही US के बहुत सारे अलाइज हों, US भले ही यहां पर Ukraine की मदद कर रहा हो, US काफी क्लोज रिलेशन रखता है इसराइल के साथ, लेकिन बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो US को खुद में अपने आप में पता है और किसी को नहीं पता। लेकिन वो सारे डॉक्यूमेंट्स अगर रिवील हो जाएं, कितना बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। कुछ वैसा ही समय US के अंदर हो रहा है। बताया जा रहा है कि अभी तक का बिगेस्ट क्लासिफाइड documents leak हुआ है बहुत सारे इंटरनेट वेबसाइट पर। ये आप देख सकते हो, US hit by worst leak of secret documents since Edward Snowden. Snowden वाला तो मामला आप सबको पता होगा कि यहां पर उन्होंने जो क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हैं उसको रिवील किया था और उसके बाद हम सब जानते हैं किस तरीके से US पीछे लगा रहा कि कैसे भी स्नोडेन को वो अपने अंडर में ले सके। खैर जो भी है, इस वीडियो के अंदर हम इसके बारे में डिटेल से जानकारी लेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, क्या डॉक्यूमेंट्स में सामने आया है, Ukraine को लेकर क्या बोला गया, इसराइल को लेकर क्या बोला गया। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आज आखिरी डेट है। अगर आप UPSC 2024 की तैयारी कर रहे हो तो ये वाला जो स्पेशल बैच है जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाएगी, ये Batch 2 है, इसका एडमिशन लेने का आखिरी डेट है। क्योंकि इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि अगर आपका UPSC प्रीलिम्स क्रैक होता है 2024 का, तो फ्री ऑफ कॉस्ट में मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम आपको दिया जाएगा। मतलब वो सभी बच्चे जो प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उनको study iq के हेडक्वार्टर बुलाया जाएगा, यहां पर रहने की सुविधा, खाने की सुविधा और मेंस की पूरी तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगी। तो जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि सबसे कम दाम पर आप इस बैच को ले सकें। इसके अलावा अगर आप लॉन्ग टर्म बैच 2025 की तैयारी कर रहे हैं, ऑप्शनल की तैयारी कर रहे हैं, ईपीएफओ हो गया, कोई भी बैच आपको लेना हो, just use this code to get extra discount. और साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, जैसा कि आपको मैं बता रहा था, one of the largest leak of classified US military document, मतलब US मिलिट्री डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो क्लासिफाइड फाइल्स हैं, मतलब ऐसे पेपर्स, ऐसे फाइल्स जो US के टॉप ऑफिशियल्स के पास ही होने चाहिए, प्रेसिडेंट के पास, जो उनके आर्मी चीफ है उनके पास होने चाहिए, वो सारे डॉक्यूमेंट्स अचानक से सोशल मीडिया पर लीक हो गए हैं। और ये सारी डॉक्यूमेंट्स के अंदर अगर आप देखोगे तो Ukraine से लेकर फ्रांस से रिलेटेड, इजराइल से रिलेटेड कई ऐसी चीजें कही गई हैं। तो यहां पर जो multiple tranches of documents appear हुए हैं सोशल मीडिया में, उसकी वजह से US पैनिक में आ गया है। क्योंकि US की जो स्ट्रैटेजी थी, वो क्या सोचता है, वो सारी चीजें आपको इस डॉक्यूमेंट के अंदर लिखी हुई मिलेंगी। देखो अभी के लिए क्या है, जब भी इस तरह के डॉक्यूमेंट्स लीक होते हैं तो कोई भी देश उसको एक्सेप्ट नहीं करता है। इसीलिए आप देखोगे तो US से लेकर कई ऐसे देश हैं जिन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, उनका कहना है कि नहीं ये एक प्रोपेगेंडा है, russia जानबूझकर प्रोपेगेंडा फैला रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो documents leak हुए हैं उससे बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। अब सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में यही आएगा कि ये डॉक्यूमेंट्स में है क्या, ऐसा क्या लीक किया गया है। देखो यहां पर बताया जा रहा है कि इनिशियली जो documents leak हुआ था, क्योंकि कई प्रकार से डॉक्यूमेंट रिलीज किए गए, ऐसा नहीं है कि यहां पर अचानक से पूरा डॉक्यूमेंट्स एक साथ आ गया, थोड़ा-थोड़ा डॉक्यूमेंट्स करके कई डॉक्यूमेंट सामने आए। तो इनिशियली जो डॉक्यूमेंट सामने आया था उसमें यह बताया गया डॉक्यूमेंट के अंदर कि US का असेसमेंट क्या है, मतलब जो russia ukraine का वॉर चल रहा है तो उस समय US ने उसको लेकर फरवरी और मार्च में क्या कहा था उसके बारे में यह डॉक्यूमेंट है। जैसे कि russia ukraine war में कैजुअलिटीज कितना हुआ दोनों साइड में, यहां पर एमुनिशंस की कितनी आवश्यकता पड़ेगी ukraine को फ्यूचर में। और आप समझिए, आपने देखा होगा इंफॉर्मेशन वॉर चल रही थी जब russia ukraine का वॉर अभी भी चल ही रहा है, लेकिन इस समय पिछले साल आपको याद होगा कभी बोला जा रहा था कि ukraine के बहुत सारे लोग मारे गए हैं, फिर ukraine आरोप लगा रहा था कि russia के बहुत सारे लोग हमने मार दिए हैं। तो इस तरह के क्या होता है ना कि ये मैनिपुलेट करना, डेटा को मैनिपुलेट करना, तो वो कुछ डेटा भी इस डॉक्यूमेंट के अंदर रिवील किए गए हैं। US कहीं ना कहीं जानबूझकर अगर russia का कोई मृत्यु का आंकड़ा है उसको कम कर देगा, उसको ज्यादा कर देगा, वो कुछ आपको डॉक्यूमेंट के अंदर मिलेगा। इसके साथ साथ यहां पर यह भी बताया गया है कि ukraine के पास इस समय क्रिटिकल शॉर्टेजेस है एयर डिफेंस म्यूनिशंस की। तो I hope कि आप समझ पा रहे होंगे, अगर मान लो डॉक्यूमेंट में ये रिवील होता है कि ukraine के पास वेपन्स की शॉर्टेजेस है, क्रिटिकल शॉर्टेजेस है, तो ऑब्वियस सी बात है russia उसका फायदा उठा सकता है, इसलिए ये डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके साथ साथ यहां पर अभी आपको याद होगा कि ukraine के ईस्टर्न साइड में, ईस्टर्न ukraine में आप देखोगे एक जगह है बखमूत करके, जहां पर कई महीनों से फाइट चल रही है russia और ukraine फोर्सेस के बीच में। तो इस डॉक्यूमेंट के अंदर बखमूत का जो बैटल है उसके बारे में भी मेंशन किया गया है। और इसके अंदर यह रिवील हुआ दोस्तों, मैं आपको बताता हूं क्या, कि बताया गया कि अभी फरवरी के महीने में क्या हुआ था, ये जो अभी पूरा चल रहा था अभी दो महीने पहले, यहां पर रशियन फोर्सेस ने ukraine की मिलिट्री को चारों तरफ से घेर लिया था। जी हां, ये डॉक्यूमेंट में यही बताया गया है कि कैसे ukraine की मिलिट्री को रशियन फोर्सेस ने चारों तरफ से घेर लिया था और बहुत बड़ी फाइट देखने को मिली थी। ऑल्दो कैसे जैसे करके जो सिचुएशन है उसको थोड़ा सा नॉर्मलाइज किया गया, लेकिन ये किसी कैटास्ट्रॉफिक से कम नहीं था, ऐसा डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा गया है, जिसकी वजह से यूक्रेनियन फोर्सेस का जो मोरल है वो काफी डाउन हो गया था। वो सारी चीजें बताई गई हैं कि जो बैटल ऑफ बखमुत है, क्योंकि आप समझिए अभी एग्जैक्टली कौन जीतता है कौन हार रहा है इसके बारे में एग्जैक्ट खबर तो पता नहीं चल पाती, कहीं ना कहीं वो डॉक्यूमेंट में ही आ, secret तरीके से रखा रहता है, लेकिन वही डॉक्यूमेंट एक प्रकार से रिलीज हो गया। फिर इसका एक दूसरा मैं आपको बताता हूं, इस डॉक्यूमेंट के अंदर आरोप लगाया गया है, मतलब कि यहां पर US जो है वो अपने खुद के अलाइज पर, अपने खुद के पार्टनर देशों पर स्पाइंग करता है। और सोचिए, इस डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने ukraine की जो टॉप मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके ऊपर जासूसी की है, स्पाइंग की है। तो क्या ये ukraine को पसंद आएगा? बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। सोच के देखिए, अगर डॉक्यूमेंट सामने आ जाए कि US भारत के नेताओं के ऊपर, भारत के टॉप मिलिट्री ऑफिशियल्स के ऊपर स्पाइंग कर रहा है, हो सकता है स्पाइंग कर रहा हो, मुझे नहीं पता ना आपको पता है, लेकिन डॉक्यूमेंट में यह सामने आया है कि ukraine के लीडर्स के ऊपर यह स्पाइंग कर रहा है। और सिर्फ यहां पर ukraine नहीं, उसके और भी जो साथी देश हैं, चाहे इजराइल हो, कई ऐसे देश हैं जिसके ऊपर russia जो US है वो जासूसी कर रहा है, ऐसा डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो है रिवील किया गया है। फिर इसके साथ साथ यहां पर एक और चीज जो सामने आई है उसमें बताया गया है कि जो ukraine का वॉर चल रहा था, आपने सुना होगा कि US रिक्वेस्ट कर रहा था बाकी देशों से कि आप भी जो आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हैं वो ukraine को प्रोवाइड कराइए। लेकिन कई ऐसे देश थे जैसे साउथ कोरिया हो गया, साउथ कोरिया यहां पर काफी हेजिटेंट था। साउथ कोरिया ने इनफैक्ट US की मिलिट्री को जो आर्टिलरी शेल्स होता है ना वो सप्लाई किया था, लेकिन साउथ कोरिया को ये, ये डर था कि अमेरिका जो है कहीं वो, वो जो सप्लाई है वो ukraine में ट्रांसफर ना कर दे। ये सब कुछ हमें पता नहीं था अभी तक, लेकिन डॉक्यूमेंट में रिलीज हुआ है, ये सारी बातें सामने आई हैं। अब देखिए ये, ये यहां पर साउथ कोरिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, क्योंकि साउथ कोरिया के अंदर जो रूल है वो ये कहता है, जैसे जापान के अंदर भी, साउथ कोरिया के अंदर भी, कि वो लीथल वेपन्स की सप्लाई नहीं करेंगे किसी भी देश को। तो यहां पर अगर डॉक्यूमेंट ये कहता है कि साउथ कोरिया ने ये, ये जो वेपन है उसकी सप्लाई की है, तो बहुत सारे जियोपॉलिटिक्स के अंदर चेंजेस आ सकते हैं। यहां पर और भी देश कह सकते हैं कि आपने तो उनको सप्लाई कर दिया, राइट। तो ये, ये बड़ा डर था। फिर इसके साथ साथ इसराइल को भी लेकर भी कहा गया है। बेसिकली यहां पर इस डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि इजराइल बहुत ज्यादा हेजिटेशन था कि वो वेपन सप्लाई करे कि ना करे। ऑल्दो यहां पर अभी कस्टम मेड कुछ अर्ली वार्निंग सिस्टम वगैरह सप्लाई किया है इजराइल ने, लेकिन जो लीथल वेपन होता है ना वो अभी तक इजराइल ने ukraine के अंदर सप्लाई नहीं किया है। हो सकता है कि आगे चलकर आगे आने वाले दिनों में ये लीथल वेपन्स भी सप्लाई कर दे, लेकिन इजराइल भी हेजिटेंट था। मतलब कि ये डॉक्यूमेंट साफ-साफ दिखा रहे हैं कि US के जो मित्र देश हैं वो भी वेपन की सप्लाई नहीं करना चाहते ukraine के अंदर। I hope कि इसका जो परिणाम है वो आप समझ रहे होंगे। फिर इसके साथ साथ यहां पर प्रोटेस्ट, अभी आपने देखा होगा इजराइल के अंदर लंबे समय से प्रोटेस्ट चल रहा था नेतन्याहू के खिलाफ, क्योंकि नेतन्याहू सरकार इस समय जुडिशियल रिफॉर्म लेकर आ रही थी जो कि लोगों को पसंद नहीं आ रहा था। तो डॉक्यूमेंट में क्या रिलीज किया गया मैं आपको बताता हूं कि यहां पर बोला गया है मोसाद। मोसाद आपको पता है ना, इजराइल की फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस है, जैसे हमारे यहां पर रॉ है। तो बेसिकली क्या हुआ है कि ये जो प्रोटेस्ट था उसके अंदर मोसाद का भी हाथ है। सोचिए इतना बड़ा रिवोल्यूशन इस डॉक्यूमेंट में किया गया है कि मोसाद ने एनकरेज किया अपने स्टाफ को, सिटीजन्स को कि वो एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट के अंदर शामिल हो। तो सोचिए कितना बड़ा बवाल हो जाएगा एक प्रकार से अगर इस तरह, क्योंकि वो तो खुद सरकार के ही पार्ट है ना मोसाद भी, तो मोसाद अगर खुद अपने सरकार के खिलाफ अगर ऐसा कर रही है तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा हो जाता है। सोचिए अगर सेम चीज अगर भारत में अगर रॉ, आईबी मिलिट्री अगर वो भारत सरकार के खिलाफ करने लग जाए, कदम उठाने लग जाए, तो कितना बड़ा भूचाल आ सकता है। कुछ वैसा ही डॉक्यूमेंट्स में इजराइल को लेकर भी कहा गया है, ठीक है। इसके अलावा यहां पर एक मैं आपको बताता हूं वैगनर ग्रुप के बारे में। एक्चुअली क्या है, वैगनर ग्रुप भी क्या है ना कि Ukraine के खिलाफ फाइट कर रहा है। यू, जो वैगनर ग्रुप है जो कि ओन किया जाता है जिन पर्सन के द्वारा, वो पुतिन के काफी करीबी हैं, तो वो पुतिन का साथ दे रहे हैं Ukraine वॉर में। तो वैगनर ग्रुप क्या कर रहा है कि अमेरिका का जो ऑपरेशन है अफ्रीका के अंदर उसको अंडरमाइन कर रहा है। डॉक्यूमेंट्स में यह बताया गया है कि वैगनर ग्रुप अफ्रीका से जो आर्म्स है उसकी परचेजिंग कर रहा है, टर्की से परचेजिंग करने की कोशिश कर रहा है। अब सोचो टर्की से अगर वैगनर ग्रुप आर्म लेगा, अब टर्की आपको पता है ये नेटो का अलाई है, अब नेटो तो खुद ही यहां पर फाइट कर रहा है Russia से, तो <laughs> अगर, अगर टर्की यहां पर वेपन सप्लाई कर देगा वैगनर ग्रुप को, तो ये अपने आप में डबल स्टैंडर्ड हो जाएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स इसी के बारे में रिवील किया गया है कि देखिए कि कैसे वैगनर ग्रुप जो है अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस था उसको कम कर रहा है, चाहे वो अफ्रीका हो या फिर टर्की के साथ हो। फिर इसके साथ साथ यहां पर अब आपके मन में क्वेश्चन आ सकता है कि ये जो डॉक्यूमेंट्स जो मैंने आपको चीजें बताई, देखो इसके अलावा भी बहुत सी चीजें हैं जो मैंने आपको बोली नहीं है, लेकिन I hope कि ओवरऑल आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। लेकिन ये डॉक्यूमेंट सबसे पहले कहां पर आया, देखो ये जो लीड इंफॉर्मेशन है वो सोशल मीडिया में, चाहे ट्विटर है, यूट्यूब है, कई जगह देखने को मिला। लेकिन यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि सबसे पहले ये जो डॉक्यूमेंट है वो कुछ इंटरनेट साइट्स पर देखने को मिला था। एक ऐसा इंटरनेट साइट जहां पर वो कंप्यूटर गेम्स का जो मैसेजिंग एप्लीकेशन होता है ना, वहां पर सबसे पहले ये डॉक्यूमेंट सामने आया। अब ये डॉक्यूमेंट कौन अपलोड किया, किसने ऐसा किया है, क्या मकसद हो सकता है, ये किसी को कुछ नहीं पता। इसके बारे में अमेरिका अभी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। लेकिन कई लोग क्वेश्चन ये कर रहे हैं, कई देश, कि क्या ये Russia इसके पीछे है, क्या Russia ने जानबूझकर इसको लीक करने की कोशिश की। और यहां पर आप देख पाओगे कि जो Ukraine है, सबसे पहले तो Ukraine ने ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको Russia का डिसइंफॉर्मेशन करार देते हुए इसको नकार दिया। मतलब कि आप, आपको मैंने बताया ना यहां पर कि किस तरीके से जो US है वो Ukraine के टॉप मिलिट्री ऑफिशियल्स, पॉलिटिशियंस के ऊपर निगरानी कर रहा है, जासूसी कर रहा है। तो Ukraine ने यह कहा कि देखिए हम इसको नहीं मानते, क्योंकि हम सबको पता है Ukraine को सबसे ज्यादा अगर इंपॉर्टेंट कोई देश है Ukraine के लिए समय वो है US, क्योंकि US बढ़ चढ़कर मदद कर रहा है Ukraine की। तो यहां पर Ukraine तो नाराज नहीं कर सकता US को। तो एक प्रकार से Ukraine ने साफ तौर पर रिजेक्ट कर दिया है कि ये डॉक्यूमेंट्स में कुछ भी सही है, और उसने बोला है कि ये जानबूझकर फिक्शनल स्टोरी बनाई जा रही है Russia के द्वारा, और जानबूझकर सोसाइटी के अंदर एक पैनिक और एक फियर, मिसट्रस्ट, डाउट क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। ये Russia का टिपिकल बिहेवियर है, ऐसा Ukraine का कहना है। और इसके साथ साथ रशियन जो मीडिया है, रशियन मीडिया का यह कहना है कि देखिए हम जो बात पहले से कहते आ रहे थे कि कैसे US जो है वो Ukraine का पूरा साथ दे रहा है, ये साफ साफ तौर पर डॉक्यूमेंट्स के अंदर हमें देखने को मिलता है। फिर इसके अलावा सिर्फ Ukraine नहीं, इसके अलावा और भी देश हैं, जैसे कि आप देख सकते हो फ्रांस। एक्चुअली क्या हुआ था, इस डॉक्यूमेंट के अंदर एक और चीज बोला गया कि फ्रांस के सोल्जर्स Ukraine में Ukraine का साथ दे रहे हैं। सोच के देखिए कितना बड़ा स्टेप हो सकता है कि फ्रांस के जो सोल्जर्स हैं वो Ukraine में जाकर जो है Ukraine का साथ दे रहे हैं, Russia से फाइट कर रहे हैं। तो जब ये डॉक्यूमेंट सामने आया तो फ्रांस ने भी यहाँ पर नकार दिया, कहा कि ये जितने भी लीक हुए हैं ये गलत है, हम इसको यहाँ पर नहीं मानते। फिर इसके साथ साथ इसराइल का जो मोसाद है उन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है मोसाद इस चीज को कभी भी एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो मोसाद ने यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया है कि हमारा कोई रोल था, जो भी कुछ इस समय वॉर जो है आपका प्रोटेस्ट हो रहा है इसराइल के अंदर, हमारा उसमें कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं है। साउथ कोरिया भी काफी अनहैप्पी है इस लीक से और वो US के साथ ये पूरा जो इशू है उसको रेस करेगा। और इसके साथ साथ Australian department of foreign affairs वो भी यहाँ पर US के साथ बात करेगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ओवरऑल देखो कंक्लूजन क्या निकलता है। देखो यहाँ पर कोशिश अब ये है US की कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको US जो वेबसाइट है दुनिया भर में वहां से उसको हटाया जाए। लेकिन क्या हुआ था कि जैसे ये डॉक्यूमेंट सर्कुलेट हुआ वो हर जगह इतना तेजी से फैला, ऑब्वियस सी बात है तेजी से ही फैलेगा। और एलॉन मस्क ने भी यहाँ पर चुटकी ले ली। एलॉन मस्क को जैसे ट्विटर पर चल रहा था कि ये डॉक्यूमेंट्स को हटाया जाए, तो एलॉन मस्क मजाक करते हुए यही बोले कि ऑलमोस्ट मतलब एक प्रकार से इम्पॉसिबल है ना, एक बार जब कोई चीजें लीक हो जाती हैं इंटरनेट पर आप उसको कैसे हटाओगे, it's not possible. But still इस समय US जो है वो पूरा एफर्ट कर रहा है कि हर जगह से ये जो मटेरियल है उसको तुरंत हटाया जाए। अब देखना है क्या होता है यहाँ पर आगे चलकर, बट इसके बारे में आई होप कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो इन, इन, इन तीन में से कौन सा जो वर्ड है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का उसके थ्रू इसमें ऐड किया गया था हमारे संविधान में? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो जस्ट यूज दिस कोड, और ध्यान रखिएगा 2024 का आखिरी डेट है इसके अंदर एनरोल कराने का। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।